एक पाकिस्तानी कोर्ट के द्वारा former prime minister Imran Khan ji को 10 साल की सज़ा सुनाई गई है। ऑलरेडी देखो इमरान खान जी की मैं बात करूं तो तीन साल की सज़ा वो ऑलरेडी काट ही रहे हैं। इसके साथ ही डेढ़ सौ से भी ज़्यादा मुकदमे उनके ऊपर ऑलरेडी पेंडिंग है एंड इस तरह से दस साल का और सज़ा होना कहीं ना कहीं उनको पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर बिल्कुल उनको मार्जिनलाइज कर दिया गया है। साथ में ही अगर आप नोटिस करो तो इंडिया में रिसेंटली अभी एक सर्वे हुआ है जहां पर स्नो लेपर्ड के काउंट को एस्टिमेट करने की कोशिश करी गई है एंड ऐसा बताया गया है यहाँ पर टोटल 718 स्नो लेपर्ड इंडिया में देखने को मिले हैं। अपने आप में काफ़ी वनरेबल एनिमल है, तो थोड़ा इसके बारे में भी हम डिस्कशन आज करेंगे। तो दोस्तों डेट है आज की 31 जनवरी 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। देखिए 31 जनवरी आप जानते होंगे कि बीइंग इकोनॉमी स्टूडेंट्स आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कल एक फरवरी भी है, बजट की वजह से इंपॉर्टेंट हो जाती है। पर एक चीज़ नोटिस करो, इस बार ना थोड़े टाइम के बाद ही इलेक्शंस है, लोकसभा के इलेक्शंस आने वाले हैं, बिल्कुल दो महीने लगभग बचे हुए हैं, उसके बाद लोकसभा इलेक्शंस हमारे स्टार्ट होते हुए हमें देखने को मिलेंगे। अब जब ऐसा होता है ना तो सरकार पता क्या करती है, सरकार फुल इकोनॉमिक सर्वे नहीं लेकर आती। तो इस बार का ना सरकार ने क्या लेके आई है, the Indian economy a review. Basically आपकी जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर है उनकी यहाँ पे हम बात करेंगे। तो एक्चुअल में ना इस बार आपका कंप्लीट इकोनॉमिक सर्वे नहीं आया है। कंप्लीट इकोनॉमिक सर्वे कब आएगा? जब आपके इलेक्शंस हो जाएंगे। इलेक्शन होने के बाद जो भी नई सरकार बनेगी वो फिर कंप्लीट इकोनॉमिक सर्वे यहाँ पे लेके आएगी। पर अभी एक बेसिक डॉक्यूमेंट आया है the Indian economy a review, या ऐसा कह सकते हो कि इकोनॉमिक सर्वे का एक छोटा हिस्सा हमें यहाँ पे देखने को मिला है। तो ये चीज़ हमारे एग्जाम के लिए डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। तो आज दोपहर में, ठीक है, ग्यारह बारह बजे के अराउंड मैं आपके साथ ये डिस्कस कर लूंगा, ठीक है, इसकी कंप्लीट वीडियो आपके बना बना के आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दूंगा। इस पर्टिकुलर आप लेक्चर को आप जरूर देखिएगा, इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर ही आपको मिल जाएगा, क्योंकि आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, इकोनॉमी में क्या बढ़िया हुआ, क्या खराब हुआ, सारे डिस्कशन यहाँ पे आज हो जाएगा। आगे चलते हैं, स्नो लेपर्ड पॉपुलेशन असेसमेंट के बारे में जान लेते हैं। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि टोटल 718 इनकी पॉपुलेशन अभी देखने को मिली। तो हुआ क्या है ना, हमारे जो union minister of environment forest and climate change है उनके द्वारा रिपोर्ट रिलीज करी गई है on the status of snow leopard in India, ठीक है ना। एक basically national board for wild life की मीटिंग थी नई दिल्ली के अंदर, वहां पर ये रिपोर्ट को रिलीज करा गया। तो पहली बार एक तरह का साइंटिफिक एक्सरसाइज इनकी पॉपुलेशन की रिगार्डिंग हमें देखने को मिली है। पॉपुलेशन मैंने बता ही दी। तो wild life institute of India W I I, इसके द्वारा ये पर्टिकुलर चीज़ कोऑर्डिनेट करी गई है। तो पिछले चार साल से ये चीज़ चल रही थी, ठीक है, सर्वे चल रहा था 2019 से लेकर 2023 तक, बहुत सारे कैमरा ट्रैप्स की मदद से और बहुत सारे तरीकों से इसकी एवेल्युएशन करी गई कितना यहाँ पे इनका नंबर है। जो आपको मैक्सिमम नंबर देखने को मिला है that is in the Ladakh. Basically 718 में से ना 477 तो आपके लद्दाख में ही देखने को मिल जाते हैं। और एक्चुअल में ना लद्दाख में भी आप जानते होंगे सर हेमिस नेशनल पार्क के बारे में। हेमिस नेशनल पार्क जो आता है ना लद्दाख के अंदर, इसी को snow capital of the world भी बोला जाता है, क्योंकि एक्चुअल में सबसे ज़्यादा आपको यहीं पे देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इंडिया की बात करो तो आप नोटिस करोगे, चलो जम्मू कश्मीर हो गया हमारा, लद्दाख, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, ये एरियाज के अंदर देखने को मिलता है। पर मैक्सिमम मैंने आपको जैसे बताया लद्दाख हेमिस नेशनल पार्क को ही snow leopard capital of the world बोला जाता है। बाकी और भी जगह के ऊपर पॉपुलेशन आप देख सकते हो। लगभग ऐसा बताया जा रहा है कि चौंतीस परसेंट के करीब करीब जो है ना हैबिटेट वही लीगली प्रोटेक्टेड है, बाकी का जो बचा हुआ टू थर्ड पोर्शन होगा वो अभी भी अनप्रोटेक्टेड है। तो हमें काफी ज्यादा काम करने को बचा हुआ है। बहुत सारे थ्रेट्स भी यहाँ पे बताए जा रहे हैं, जैसे इनका हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है, इन्वेजिव स्पीशीज की वजह से इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है, ठीक है ना, इन्वेजिव स्पीशीज के कारण इनका थ्रेट बढ़ गया है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ठीक है, पॉल्यूशन की वजह से। तो कहीं ना कहीं अगर आप नोटिस करो, ये जो यहाँ पे स्नो अगर इस तरह से मेल्ट होती रहेगी तो इनकी हैबिटेट तो डेफिनेटली डिस्ट्रक्शन होगी ही होगी। तो इस वजह से हमें इनके लिए प्रोटेक्शन प्रॉपर चाहिए ही होगा। और जैसे मैं आपको बता भी रहा था, इनका आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल देखने को मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया काम कर रहा है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ग्लोबली भी हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। जैसे एक हमारे पास क्या है, G S L E P programme, this is what global snow leopard and ecosystem protection programme. इसके अंतर्गत इंडिया बाकी और कंट्री के साथ कोलैबोरेट कर रहा है ताकि मिलकर हम स्नो लेपर्ड्स को प्रोटेक्ट कर पाए। बाकी प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड भी हमारे पास है एंड हिमल संरक्षक, ठीक है ना, यहाँ पर 2020 में इसको लॉन्च किया गया था as a community volunteer programme, ताकि लोग आए आगे एंड अकॉर्डिंगली इनको यहाँ पे प्रोटेक्ट करें। तो एक तरह से ना हिमालयन इकोसिस्टम कैसा है उसकी हेल्थ को भी यहाँ पे इंडिकेट ये करता है, क्योंकि आप नोटिस करो कि टॉप ऑफ the chain के ऊपर आपको यही देखने को मिल जाएंगे। आगे चलते हैं स्टार्टअप शाला फ्लैगशिप एक्सेलरेटर प्रोग्राम। देखिए आप जानते होंगे कि इंडिया में ना आज के टाइम स्टार्टअप कल्चर चल रहा है। अभी तो शार्क टैंक का सीजन थ्री भी स्टार्ट हो गया आई थिंक, है ना। तो इस तरह से अगर आप नोटिस करोगे तो इंडिया में दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है। आप जानते हो यूएसए और चाइना, ये दोनों टॉप मोस्ट हैं इन स्टार्टअप इकोसिस्टम। उसके बाद इंडिया का तीसरे नंबर के ऊपर आपको इकोसिस्टम में रैंक देखने को मिल जाएगा। इवन अगर मैं बात करूं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की, वहां पर भी इंडिया ने काफ़ी तरक्की करी है और हम 140वें नंबर पर आ गए हैं, सॉरी 40वें नंबर पे। पहले हम 81 के ऊपर होते थे, तो हम पिछले सात आठ सालों के अंदर हमने काफ़ी तेज़ी करी है इन द स्टार्टअप इकोसिस्टम। बाकी देखो जैसे पीडब्ल्यू भी क्या है, एक यूनिकॉर्न है। अभी तो कल परसों ही आई थिंक हमने कृत्रिम के बारे में डिस्कस किया था, वो भी यहाँ पे एक यूनिकॉर्न देखने को मिला था। तो इस तरह से हमारे पास बहुत सारे यूनिकॉर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो स्टार्टअप अगर अच्छे काम कर रहे हैं तो हमें भी तो उनको हेल्प करनी चाहिए कि भैया और आगे आओ और मेहनत करो, है ना, और गाइडेंस उनको प्रॉपर प्रोवाइड करनी चाहिए। तो दरअसल में ना स्टार्टअप शाला ये और कुछ नहीं, इसी चीज़ को प्रोवाइड करता है। बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, आपके देखो बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, आपकी लार्ज जो कॉर्पोरेट एंटिटीज हैं वो साथ में आएंगी, इंक्यूबेशन सेंटर्स जहां पर इनको यहाँ पे प्रॉपर एनवायरनमेंट दिया जाएगा। ये सब लोग ना आपस में आके क्या करेंगे, इन स्टार्टअप्स को अलग अलग तरह की फैसिलिटीज और रिसोर्सेज प्रोवाइड करेंगे। इन रिसोर्सेज के माध्यम से क्या होगा, जो स्टार्टअप्स अभी बिल्कुल स्टार्टिंग स्टेज के अंदर है उनको अगर प्रॉपर रिसोर्सेज, प्रॉपर गाइडेंस मिल जाएगी तो क्या होगा, वो कहीं ना कहीं अपनी गाइडेंस के, इस गाइडेंस के थ्रू अपनी जर्नी को नेक्स्ट लेवल तक ले जाएंगे। ये यहाँ पर कोशिश है किसकी, DPIIT की। That is आपका जो आप जानते होंगे ना, जो सारा एक्चुअली आपको समझा देता हूँ, जो भी आपका स्टार्टअप रिगार्डिंग काम होता है उसमें मेजर रोल रहता है ministry of commerce and industry का, और उसके अंतर्गत एक, एक आपका डिपार्टमेंट है DPIIT, department for promotion of industry and internal trade. तो ये भी यहाँ पर इसके द्वारा ही स्टार्ट किया गया है। अब यहाँ पर ना कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे फॉर एग्जांपल जो स्टार्टअप होना चाहिए वो रिकॉग्निशन उसको मिली होनी चाहिए by DPIIT, startup sustainability sector के अंदर काम करे, वो रेवेन्यू जनरेट करता हो स्टार्टअप, एंड साथ ही साथ के वो ग्रोथ स्टेज में होना चाहिए। अगर ये कंडीशन कोई स्टार्टअप फॉलो करता है तो उनको यहाँ पे इस प्रोग्राम के अंतर्गत proper guidance and proper resources यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इससे क्या होगा, इससे वेल्थ क्रिएट होगी, इनोवेशन और बढ़ेगा एंड कहीं ना कहीं हमारे जो इकोनॉमी को हमें एक पुश देखने को मिल जाएगा। और जैसा मैं आपको बता भी रहा था हमारे इकोसिस्टम के regarding, we are the third largest startup ecosystem and our rank in global innovation index is rank 40। और इंडिया के पास अब तो 108 से भी ज़्यादा यूनिकॉर्न है, ये तो मई 2023 है, उसके बाद तो और भी यूनिकॉर्न्स हमारे यहाँ पे ऐड होते हुए देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट चलते हैं UNRWA के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। What is UNRWA? United Nation Relief and Works Agency for Palestinian Refugees. देखो हुआ क्या ना, जब 1948 के अराउंड अरब इजरायली वॉर हमें देखने को मिलती है, उसके बाद आप नोटिस करो कि इसराइल ने काफ़ी सारा एरिया कैप्चर कर लिया था इस वॉर के अंदर, और बहुत सारे जो पैलेस्टीनियंस थे वो बहुत सारे रिफ्यूजीज बन गए। तो कहीं ना कहीं उन पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज की मदद करने के लिए, उनकी एड के लिए यहाँ पर हमारे पास ना एक एजेंसी बनती है, that is UNRWA। ठीक है, अब आप लोग सोचोगे सर क्या मदद दे रही है? देखो अलग अलग तरह की ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस होती है ना, वो यहाँ पे प्रोवाइड करी जा रही है। जैसे फॉर एग्जांपल आपका खाना हो गया, आपका पानी हो गया, इनको प्रॉपर शेल्टर वगैरह प्रोवाइड करना, ये सारी अलग अलग फैसिलिटीज UNRWA दे रही है। अब सर ये चीज़ें करनी है तो इसके लिए चाहिए पैसा, बिल्कुल ठीक बात है। तो पैसा आएगा कहाँ से? देखो पैसा ना कुछ कंट्रीज अपने हिसाब से यहाँ पर देती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यूएसए अच्छा खासा पैसा देता है, बाकी भी और यूएन वगैरह भी थोड़ा बहुत फंड देता है ताकि वहाँ के जो लोग उसमें काम कर रहे हैं उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट वगैरह को हम यहाँ पे कवर कर पाएँ। तो इस तरह से मेजरली वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन रहता है। पर अभी पता क्या हुआ, जब आप देख रहे हो अभी आजकल तो सर इसराइल और जो हमास की जंग चल रही है, है कि नहीं चल रही है? बिल्कुल चल रही है। अब इस चक्कर में पता क्या हुआ है, इस चक्कर में ये UNRWA के काम रुक गए हैं। क्यों रुक गए हैं? देखो ऐसा ना आरोप लगाया जा रहा है कि ये जो एजेंसी है ना, इसके कुछ लोग हैं, उन्होंने पता क्या करिया, उन्होंने हमास का मदद करी है।
उन्होंने हमास की मदद करके ये अटैक्स करवाने में उनकी हेल्प करी है। तो कहीं ना कहीं UNRWA के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चन मार्क्स उठ रहे हैं आज के टाइम के ऊपर कि कहीं सच में ऐसा तो नहीं है कि इसने जंग को यहाँ पे प्रमोट किया है या कुछ लोग इसके यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। और इस वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ ने इनको जो फंडिंग वगैरह होती है ना, तो फंडिंग या तो कम कर दी है या फिर रोक दी है। अब आप खुद बताओ, इनको अगर पैसा नहीं मिलेगा, फंडिंग नहीं मिलेगी, तो जो फूड, शेल्टर, वाटर ये कहाँ से दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। इसीलिए इनका यहाँ पे कंसर्न आ चुका है कि यार फंडिंग मत रोको, नहीं तो ये दिक्कत आ जाएगी। तो इस मुद्दे में हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हमें पता होना चाहिए था कि UNRWA क्या है एंड हम समझ भी चुके हैं कहाँ पे ये ऑपरेट करती है आपके गाज़ा और जो इसराइल के द्वारा वेस्ट बैंक वगैरह ऑक्यूपाइड है, उसके साथ ही साथ आपका लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, जहाँ पर भी रिफ्यूजी ने शेल्टर लिया ना, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। लगभग 60 लाख यहाँ पे आपको रिफ्यूजीज रजिस्टर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, ये सब चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करती है। तो ये पॉइंट्स थे रिगार्डिंग UNRWA जो आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। फंडिंग के बारे में भी मैंने आपको यहाँ पे समझा ही दिया है। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Maratha military landscapes of India. देखो एक्चुअल में ना जब हम बात करते हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की, आप जानते हैं कि इंडिया में सिर्फ 42 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स देखने को मिलती हैं, बिल्कुल ठीक बात है। अब 2024-25 के लिए ना इंडिया ने नॉमिनेशन दिया है, उस नॉमिनेशन के अंदर ना इंडिया ने किसको इंक्लूड किया है? मराठा मिलिट्री लैंडस्केप्स को। देखो अगर हम बात करें छत्रपति शिवाजी महाराज की, तो आप जानते होंगे कि उनके रूल के टाइम एंड उनके रूल के बाद भी बहुत सारे रूलर्स ने क्या काम किया, बहुत सारे रूलर्स ने अपने टेरेन, अपना जो एरिया था उसको यूटिलाइज किया। उस यूटिलाइजेशन के माध्यम से क्या हुआ, मराठा का मिलिट्री लैंडस्केप काफ़ी इंप्रूव हुआ। आप इनकी जो गुरिल्ला वारफेयर टेक्निक्स है, जिसके माध्यम से क्या किया जाता था, जिसके माध्यम से अगर आपके पास कम आर्मी भी है ना, कम फोर्स भी है, आप सामने वाले को हरा देते थे। इनकी ज्योग्राफी का, इनके एनवायरनमेंट का बहुत अच्छे से यूज़ किया गया, प्रॉपर यहाँ पे स्ट्रेटजीज हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो बहुत सारे इनके जो फोर्ट्स वगैरह थे ना, वो यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं एंड किस तरह से उन्होंने अपनी मिलिट्री को इम्प्रूव किया। तो यही जो एक्सेप्शनल फोर्टिफिकेशन थी, एक्सेप्शनल मिलिट्री सिस्टम था, इसी को जो चीज़ करी गई है, इसी को हम कोशिश कर रहे हैं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर इंक्लूड करने की, तो इसलिए हमने इसको नॉमिनेट कर दिया है। मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे आपने रायगढ़ फोर्ट का नाम सुना होगा, लोहगढ़ फोर्ट की तो आपकी कहानी पता ही है आपको, ठीक है। प्रतापगढ़ फोर्ट हो गया, पन्हाला फोर्ट हो गया, विजय दुर्ग हो गया, सिंधु दुर्ग हो गया, ये बहुत सारे इस तरह से फोर्ट्स हैं। हिल फोर्ट्स भी हैं, कुछ हिल फॉरेस्ट हैं, कुछ हिल प्लेटू फोर्ट्स हैं, कुछ कोस्टल फोर्ट्स हैं, कुछ आइलैंड के ऊपर बने हुए फोर्ट्स हैं। ये सबको यहाँ पे हमने इस नॉमिनेशन के अंदर इंक्लूड किया है, समझे इस बात को। तो एक तरह से यहाँ पे अगर इनको मिलता है तो अपने आप में जो छत्रपति शिवाजी महाराज की पूरी जो लेगेसी है, किस तरह से उन्होंने मिलिट्री लैंडस्केप को एक्सपेंड किया है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे इंक्लूड होती हुई हमारी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो 1670 के अंदर ये स्टार्ट हुआ, ये लैंडस्केप इस तरह से एंड कंटिन्यूड रहा 1818 तक। बाकी अपने टेरेन को यूज़ किया और एक बहुत पर लेगेसी यहाँ पे वो छोड़ कर गए हैं।
एक्चुअली नोटिस करो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर दो कैटेगरीज होती हैं, एक होती है कल्चरल, एक होती है नेचुरल क्राइटेरिया। अब ये जो वाली जो आएगी ना, अगर ये इसको मिल जाता है मराठा मिलिट्री लैंडस्केप को, तो वो कल्चरल कैटेगरी के अंदर आएगी। एक्चुअली कल्चरल के अंदर भी ना टोटल तीन जगह पे आएगी। क्राइटेरिया नंबर थ्री कि यहाँ पर कल्चरल ट्रेडिशन या सिविलाइजेशन है लिविंग और एक्सटिंक्ट के अंदर, या फिर एक ऐसी बिल्डिंग आर्किटेक्चर या टेक्नोलॉजिकल जिसके माध्यम से हमें ह्यूमन हिस्ट्री के सिग्निफिकेंस के जिसका पता लगता है, एंड साथ ही साथ इसका एसोसिएशन है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली विद वेरियस इवेंट्स। तो इस क्राइटेरिया के माध्यम से ये हमें एक्सपेक्टेड है कि इसको भी यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिल जाएगा। बाकी मैंने आपको बताया इंडिया में टोटल बयालीस है, पिछले साल ही दो को मिला था जब हमने डिस्कस भी किया था। आपका जो शांति निकेतन है, ठीक है ना, रविंद्रनाथ टैगोर जी के साथ जो लिंक था उसको forty first UNESCO world heritage site का दर्जा मिला था। एंड उसके साथ ही साथ आपके जो बेलूर, हालेबिड और सोमनाथपुरा के जो टेम्पल्स हैं हमें कर्नाटका के अंदर देखने को मिलते हैं, जिनको होयसला रूलर्स के द्वारा बनाया गया था, फोर्टी सेकेंड हमारा एडिशन था। बाकी जब चालीसवां ऐड हुआ था तब तो यूपीएससी ने उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा ही था, डेफिनेटली इनके ऊपर भी क्वेश्चन आने वाले Prelims में आ सकता है। यूनेस्को के बारे में आप जानते ही होंगे सब लोग कि यूनेस्को यूएन की एक स्पेशल एजेंसी है जिसका 1945 के अंदर एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और इसके हेडक्वार्टर आपको पेरिस फ्रांस में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, काम यही है, देखो नाम में ही क्या है, एजुकेशनल, साइंटिफिक एंड कल्चर। तो इन सभी चीज़ों को एडवांस करने के लिए, दुनिया में पीस एंड सिक्योरिटी को एस्टेब्लिश करने के लिए इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के ऊपर ये फोकस करता है। टोटल यहाँ पे आपको 194 मेंबर्स कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी, जिसमें इंडिया भी एक मेंबर, फाउंडिंग मेंबर इसका रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, दैट इज सदा तंसीक के बारे में जान लेते हैं कि इसका अर्थ है कि इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में ना ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है, उसका ये नाम है सदा तंसीक। ठीक है, तो नाम आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। जैसा आप इस पिक्चर से अंदाजा लगा पा रहे होंगे कि राजस्थान के अंदर ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है between India and Saudi Arabia. Saudi Arabia की तरफ से आपको 45 पर्सनल देखने को मिल जाएंगे, इंडिया की तरफ से भी 45 लोग ही यहाँ पे इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं from the brigade of guards. तो ये चीज़ आपको जानकारी इसमें पता होनी चाहिए। देखो इनके माध्यम से होगा क्या, दोनों कंट्रीज ना इंडिया और सऊदी अरेबिया आपस में अपने जो भी टैक्टिक्स हैं, अपनी जो टेक्निक्स हैं और अपनी जो भी प्रोसीजर्स हैं उनको आपस में एक्सचेंज करेंगे, ताकि कहीं ना कहीं ना अपनी एक्सपर्टीज के दूसरे को बेनिफिट हो पाए एंड अकॉर्डिंगली दोनों अपनी जो बेस्ट प्रैक्टिस है उनको यहाँ पे एक दूसरे से सीख पाए। बाकी डेफिनेटली ऐसी एक्सरसाइजेस से कैमराडरी यानी कि अपने कंट्रीज के बीच में जो फ्रेंडशिप है, ट्रस्ट है लोगों के बीच में वो बढ़ता है, अपने एक्सपीरियंस को शेयर करते हैं, तो इसके माध्यम से प्रॉपर यहाँ पे ट्रेनिंग भी हो जाएगी। तो ये नाम बिल्कुल आपको पता होना चाहिए सदा तंसीक के बारे में। इसके अलावा भी ना एक और एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज अल मोहाद अल हिंदी, ठीक है ना। इससे क्या होता है, हमारी जो भी नेवल फोर्सेस होती हैं उनके बीच में इंटरऑपरेबिलिटी के लिए ना ये हमारी एक्सरसाइज होती है। जैसे for example search and rescue operations के अंदर हम अपनी एक्सपर्टीज शेयर करते हैं, तो इस एक्सरसाइज का भी नाम आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। दोस्तों आज की डिस्कशन के बेसिस के ऊपर ये मैं कुछ आपको होमवर्क दे रहा हूँ, जिनका आंसर मुझे आप ट्रू और फॉल्स की फॉर्म के अंदर नीचे कमेंट्स के अंदर बताओगे कि आपके हिसाब से इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। लाफिंग गर्ल की बात करें तो ये वल्नरेबल नहीं आपका, ये आपका लीस्ट।
कंसर्न इसका स्टेटस था। तो पहला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा। दूसरा इकोवास की बात करें तो इसके हेडक्वार्टर्स बिल्कुल नाइजीरिया के अंदर ही आपको देखने को मिलते हैं। Second is correct. Acid rain की बात करें तो कह रहे हैं सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड जब एटमॉस्फेयर के अंदर एंटर होते हैं अकॉर्डिंगली वो वाटर ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में नीचे उतरता है, उसी को एसिड रेन बोला जाता है। That is also correct. Nagarjuna Srisailam tiger reserve आपका मध्य प्रदेश के अंदर नहीं, ये आपका आ जाएगा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अंदर। ठीक है, तो ये हो गए कल के डिस्कशन। आज का होमवर्क क्या रहेगा? इजी क्वेश्चन है आज का। पहला क्वेश्चन तो कि इनके में से कौन सी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर इंक्लूडेड है आज के टाइम के ऊपर। एंड दूसरा आपका होमवर्क रहेगा विद रिगार्ड्स टू एक पर्टिकुलर वर्ड है, ये वर्ड क्यों न्यूज में है, क्या किस चीज के साथ लिंक्ड है, ये आपने बताना है। ठीक है, और कल जो होमवर्क दिया था मैंने विद रिगार्ड्स टू प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, यहाँ पर कह रहा है कि इस मत्स्य संपदा योजना के अंदर आपका सीवीड कल्टीवेशन नहीं आता। अरे नहीं, कल मैंने सीवीड कल्टीवेशन पढ़ाया था, ये इंक्लूडेड है मत्स्य संपदा योजना के अंदर। सीवीड तो हमें पता ही है, ठीक है, किस तरह से आपके जो समुद्री शैवाल होते हैं उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो सारे हमने पढ़े थे। तो अलग अलग फिशरीज एक्टिविटीज के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करी जाती है using this particular scheme, and ये असिस्टेंस आपकी सीवीड कल्टीवेशन के लिए भी है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो कह रहा है कि डज नॉट इंक्लूड, नहीं, इसमें इंक्लूड होता है। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, यहाँ कह रहा है कि क्लस्टर बेस्ड अप्रोच के ऊपर फोकस करता है। आंसर इज यस। यहाँ पर बेसिकली क्लस्टर कह लो या फिर एरिया बेस्ड अप्रोच कह लो, आपकी जैसे फिशरीज है ना उसके कुछ बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड लिंकेजेस, उनके साथ इसका लिंक बनाया जाता है ताकि अच्छे से चीजें हो पाए, मार्केटिंग उसकी प्रॉपर हो पाए, प्रॉपर सीड्स वगैरह मिल पाए, ये सारी चीजें। तो that is correct second statement. Third कह रहा है जो ई गोपाला ऐप है ये इस स्कीम के साथ लिंक्ड है। देखो जब ई गोपाला ऐप की बात करते हैं ना तो हम बात करते हैं लाइव स्टॉक सेक्टर की, जैसे आपके पशु वगैरह हो गए उनके लिए क्वालिटी ब्रीडिंग कैसे हो, प्रॉपर सर्विसेज होंगी या नहीं होंगी, फार्मर्स को गाइड किया जाता है, एनिमल्स का प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाया जाता है, वो चीज़ों के साथ लिंक्ड है। इसका मत्स्य के साथ कोई लिंक नहीं है। तो थर्ड आपका गलत हो गया, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो कि पहला और तीसरा गलत है, तो एक्चुअल में करेक्ट कितना है, सिर्फ सेकंड वाला ही यहाँ पे करेक्ट है। सेकंड होमवर्क जो मैंने आपको दिया था रिगार्डिंग गोबर्धन स्कीम के बारे में, तो देखो गोबर्धन का फुल फॉर्म जानते होंगे। गोबर्धन क्या है आपका? Galvanising organic bio agro resources, ठीक है, धन। यहां पर क्या होता है ना, <clears throat> आपके जो भी बायोगैस प्लांट्स वगैरह सेटअप किए जाते हैं इसके अंतर्गत, तो जो पहला स्टेटमेंट कह रहा है department of drinking water and sanitation, ये यहाँ पे इसको कोऑर्डिनेट करता है। आंसर इज यस। आपकी जो जल शक्ति मिनिस्ट्री होती है ना वो यहाँ पर इस चीज को देखती है। तो पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो गया, उसके अंतर्गत जो department of drinking water and sanitation है। दरअसल में जो आपका स्वच्छ भारत मिशन है ग्रामीण, उसका ही हमें एक कंपोनेंट देखने को मिल जाएगा। तो ये जो सेकंड बात कह रहा है पीएम कुसुम की, नहीं, पीएम कुसुम एक अलग स्कीम है, उसका एक साथ यहाँ पे लिंकेज नहीं है। थर्ड की बात करें कि इसके माध्यम से हम यहाँ पे सर्कुलर इकोनॉमी प्रमोट करेंगे, बिल्कुल ठीक बात है। सर्कुलर इकोनॉमी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच के अंतर्गत, बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ पर गवर्नमेंट का कोऑर्डिनेशन अलग अलग डिपार्टमेंट का यहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पर आपकी दो स्टेटमेंट्स करेक्ट है, पहली और तीसरी, तो only two will be the correct answer. तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS Official पे जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रेपरेशन को आप भी बेहतर बना सकते हो। So keep working hard, thank you very much for the discussion.